Audio Jungle.
Good evening. INDIAN RAILWAY की तरफ से एक बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आई है और वो ये है कि रेलवे ने 500 से अधिक पैसेंजर ट्रेनों को एक्सप्रेस ट्रेन में बदलने की तैयारी कर ली है और इससे यात्रियों को बहुत बड़ा लाभ मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट मिलते रहें। कोरोना के लॉकडाउन में एक तरफ जहां यात्री ट्रेनें बंद रही हैं, लेकिन रेलवे विभाग के कामकाज पर कोई असर नहीं पड़ा, क्योंकि जहां एक तरफ पार्सल ट्रेनों से लगातार रेलवे ने आवश्यक सामग्री की सप्लाई किया, तो वहीं श्रमिक स्पेशल चलाकर लाखों की संख्या में मजदूरों को सुरक्षित अपने घरों तक पहुंचाया और इस दौरान उनके लिए खाने पीने की भी व्यवस्था रेलवे की ओर से की गई। तो अब लेटेस्ट अपडेट ये है कि देश भर में संचालित करीब 500 से अधिक पैसेंजर ट्रेनों को एक्सप्रेस में बदलने का निर्णय लिया गया है। अब अनलॉक टू आने वाला है, तो रेलवे ने इन बदलावों को हकीकत में लाना शुरू कर दिया है। रेलवे में तय किया है कि अब देश भर में 200 किलोमीटर से अधिक दूरी के लिए चलने वाली 500 से अधिक पैसेंजर ट्रेनों को एक्सप्रेस में बदलने का आदेश जारी कर दिया है और इसमें पश्चिम मध्य रेलवे की 32 ट्रेनें शामिल हैं, जिनमें भोपाल रेल मंडल की आधा दर्जन से अधिक पैसेंजर ट्रेनें अब एक्सप्रेस के रूप में अधिक स्पीड में दौड़ेंगी। तो इससे क्या लाभ मिलेगा? इस योजना से रेल यात्री और पैसेंजर दोनों को लाभ मिलेगा। दरअसल भागदौड़ भरी ज़िंदगी में अब लोग जल्द से जल्द एक दूसरे एक स्थान से दूसरे स्थान को पहुंचना चाहते हैं, इसलिए पैसेंजर ट्रेनों में यात्री सफ़र करना पसंद नहीं करते हैं। इस वजह से इन ट्रेनों में यात्रियों की संख्या लगातार कम होती जा रही थी और रेलवे को घाटा हो रहा था। और वहीं एक्सप्रेस ट्रेनों में यात्रियों की संख्या अधिक होने के कारण अधिकांश ट्रेनों में वेटिंग की स्थिति देखने को मिलती थी। इसके चलते रेलवे को जहां स्पेशल ट्रेनें चलाने पड़ती थीं, वहीं यात्रियों को किराया भी अधिक देना पड़ता है। तो रेलवे ट्रैक पर भी ट्रेनों की संख्या अधिक होने से यातायात दबाव अधिक होने के कारण कई ट्रेनें एक से लेकर छः घंटे तक लेट रहती हैं। तो अब एक्सप्रेस ट्रेन के संख्या बढ़ने से इन सब समस्याओं से निजात पाया जा सकेगा, रेलवे की आय में बढ़ोतरी होगी।
यात्रियों को सुविधा मिलेगी और ट्रैफिक पर दबाव भी कम रहेगा। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को इसकी जानकारी मिलती रहे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Okay, thank you.